हेलो गाइस, सौ शब्द प्रति मिनट EDITORIAL dictation स्टार्ट होगी फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। इस बार बरसात में जल भराव के कारण दिल्ली की हालत बहुत भयावह रही। स्टॉप। हालांकि हर साल बरसात की वजह से दिल्ली थम जाती है कॉमा लेकिन न तो दिल्ली नगर निगम या नगर पालिका और न ही दिल्ली जल बोर्ड ने पिछली गलतियों से कोई सबक सीखा। स्टॉप। दिल्ली के ग्रामीण से लेकर पॉश इलाके की सड़कें और कॉलोनियाँ जलमग्न रहीं। स्टॉप। इसका कोई समाधान निकालने के बजाय भिन्न भिन्न निकाय जल भराव के लिए एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ते रहे। स्टॉप। दिल्ली की सीवरेज प्रणाली पुरानी अवश्य हो गई है कॉमा लेकिन इनके जाम होने की मुख्य वजह इनकी समय पर सफाई नहीं होना है। स्टॉप। निकम्मी व्यवस्था भ्रष्टाचार में लिप्त है। स्टॉप। दिखावे के लिए मामूली सफाई करके इतिश्री समझ लिया जाता है। स्टॉप। पैरा। क्या इन निकायों की कोई जवाबदेही तय नहीं है प्रश्नवाचक। घरों में डेंगू मलेरिया के लार्वा पाए जाने पर उनका चालान कर दिया जाता है कॉमा लेकिन सड़कों कॉमा पार्कों और अन्य सरकारी ज़मीन पर सड़ांध मार रहे गंदे पानी में पनपे लार्वा के लिए किसका चालान होता है प्रश्नवाचक। चुनाव के वक्त बड़े बड़े वादे करने वाले दल मतलब निकलने पर नागरिकों से आंख मिचौली का खेल खेलते हैं। निरीह जनता आंसू बहा रही है कॉम स्टॉप लेकिन इन महकमों को अपने स्वार्थों से फुर्सत नहीं कॉमा सभी दल एक ही तरह की प्रतिक्रिया करते हैं। स्टॉप। ऐसे में जनता एक तरह से लाचार हालत में चली जाती है। स्टॉप। पैरा। भारत के खिलाड़ियों के अभूतपूर्व प्रदर्शन से पूरा देश गदगद है। स्टॉप। पैरा ओलंपिक में भारतीय खिलाड़ियों ने अद्भुत प्रदर्शन करते हुए उन्नीस पदक जीते कॉमा जिसमें पाँच स्वर्ण शामिल हैं। स्टॉप। देश को आज गर्व है उन सभी खिलाड़ियों पर जिन्होंने विश्व पटल पर यह सिद्ध किया कि एक सौ पैंतीस करोड़ भारतीय कहीं किसी न कम नहीं हैं। हर क्षेत्र में हम सफल हैं और युवाओं के इस देश में यह शक्ति बहुत मेहनत से हासिल की जाती है। स्टॉप सभी भारतीय खिलाड़ियों ने हौसला नहीं हारा और साबित किया कि शरीर की कोई खास कमी उनके लिए बाधा नहीं है। स्टॉप उनका सामर्थ्य कॉमा सोच और संघर्ष सबके लिए प्रेरणा स्रोत है। स्टॉप आने वाले समय में देश को अन्य ओलंपिक में इसी प्रकार की आशा है। स्टॉप उनके साथ साथ समस्त देशवासियों को इसके लिए खुश होना चाहिए। स्टॉप पैरा। देश के कई इलाकों में बाढ़ से हाहाकार मचा हुआ है। स्टॉप लोगों की ज़िंदगी भागदौड़ में बदल गई है और परिस्थितियाँ एक तरह से कहर बन गई है। स्टॉप सरकार पर से लोगों की उम्मीद टूटती हुई नज़र आ रही है। समाज और विश्वास दोनों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है कॉमा क्योंकि ऐसे हालात में उन्हें सहारे की ज़रूरत है कॉमा लेकिन वे लाचार सिर्फ मदद की राह देख रहे हैं। स्टॉप ऐसे में सरकार को अपनी समूची व्यवस्था के साथ ज़रूरतमंद लोगों की सहायता के लिए खड़ा होना चाहिए। स्टॉप उनके लिए बाढ़ राहत शिविर लगाना चाहिए। स्टॉप भोजन कॉमा दवा कॉमा चलंत शौचालय कॉमा बिजली की व्यवस्था करनी चाहिए। स्टॉप साथ ही प्रशासनिक महकमों को बाढ़ क्षेत्र में गश्ती कॉमा एंबुलेंस कॉमा चलंत अस्पताल कॉमा दवा की व्यवस्था सुनिश्चित करानी चाहिए। स्टॉप उस क्षेत्र के जनप्रतिनिधि को भी आकर उनके लिए बुनियादी सुविधाएँ उपलब्ध करवाना और सरकार से संकट से जूझ रहे इलाकों को बाढ़ प्रभावित घोषित कराने के लिए दबाव बनाना चाहिए कॉमा ताकि जनता की क्षति की भरपाई हो सके। स्टॉप पैरा। जीवन मायने रखता है क्योंकि जीवन के बिना कुछ भी मायने नहीं रखता। स्टॉप इस आधुनिक युग में समाज कुछ कमियों के साथ तेज़ी से विकसित हो रहा है। स्टॉप ऐसी ही एक स्थिति है पशु क्रूरता का सामना करना।
स्टॉप देश भर में पशु के खिलाफ क्रूरता एक आम समस्या है स्टॉप हमारे संविधान में पशु सुरक्षा कानूनों का उल्लेख किया गया है कॉमा लेकिन ऐसा लगता है कि ये कानून समस्या का मुकाबला करने के लिए ज़्यादा प्रभावी नहीं हैं स्टॉप पशु संरक्षण अधिनियम कॉमा 1960 के अनुसार जानवरों के साथ क्रूर व्यवहार करने पर दस रुपये से लेकर दो सौ रुपये तक जुर्माना या तीन महीने की जेल का प्रावधान है स्टॉप पैरा अब यहाँ सवाल उठता है कि क्या यह प्रावधान पशु क्रूरता का मुकाबला करने में इतने सक्षम है प्रश्नवाचक भारतीय संविधान में पशु संरक्षण में प्रावधान लागू होने वाले ठोस कानून के बजाय सिद्धांत बने हुए हैं स्टॉप भारत के लिए एक मजबूत पशु संरक्षण कानून प्रदान करने के लिए इस संबंध में व्यापक सुधार किए जाने की आवश्यकता है स्टॉप यह कहना उचित होगा कि भारत में पशु कानून के लिए एक ठोस आधार विकसित करने के लिए अभी भी एक लंबा रास्ता तय करना बाकी है स्टॉप पैरा बढ़ती आबादी घटते संसाधन में लेखक ने ज्वलंत समस्या की ओर ध्यानाकर्षित करने का प्रयास किया है स्टॉप बढ़ती आबादी सिर्फ भारत की नहीं कॉमा पूरे विश्व की समस्या है स्टॉप इतनी बड़ी कि अब दुनिया पृथ्वी से बाहर ऐसे किसी ग्रह की खोज में है कॉमा जहां पृथ्वी जैसे जीवन के अनुकूल वातावरण और संसाधन उपलब्ध हों स्टॉप कयास मंगल ग्रह के लगाए जा रहे हैं स्टॉप लेकिन यह कितना सफल होगा कॉमा अभी कह नहीं सकते स्टॉप अत्यधिक आबादी से रोजगार कॉमा खाद्य पदार्थों कॉमा अनाज पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है स्टॉप अपराधों में बेतहाशा वृद्धि हुई है स्टॉप अपने देश में इस समस्या की गंभीरता को लेकर सरकार तो प्रयास कर रही है कॉमा लेकिन जब तक इसमें जनता का पूरा सहयोग नहीं मिलेगा कॉमा इस पर राजनीति होती रहेगी और समस्या का समाधान संभव नहीं होगा स्टॉप पैरा लोकतंत्र जनता के लिए है कॉमा लेकिन अगर जनता ही लोकतंत्र के माध्यम से अपने निजी स्वार्थों को जनहित जनकल्याण के ऊपर रखती है तो सरकार को ठोस निर्णय लेने होंगे स्टॉप ऐसा ही निर्णय लेने के लिए सरकार पर सभ्य समाज द्वारा दबाव बनाने का प्रयास किया जा रहा है स्टॉप आए दिन जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की मांग की जाने लगी है स्टॉप कुछ राज्यों में तो इस पर काम भी शुरू हो चुका है स्टॉप इस यह समस्या जनता द्वारा पैदा की गई है कॉमा इसका समाधान भी जनता को निकालना होगा फुल स्टॉप।